बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चैप्टर नंबर वन में चार वीडियो देखी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म और आराम से निकल जाएगा पेपर। आप लोगों के डिमांड पे, आप लोगों के सपोर्ट से एक नया बैच लॉन्च करने जा रहे हैं। तीन सौ पचास रुपए में एनी कोर्स आप ले सकते हो। हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की वीडियो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मैक्सिमम बच्चे अभी 20 दिन बचे हैं एग्जाम के और 20 दिन पहले बच्चे पैनिक क्रिएट कर रहे हैं, सर कैसे पढ़े, नहीं पढ़े। बच्चे कोर्स भी ले लेते हैं फिर भी नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो उन सभी चीज़ों को एक बार मैं बता दूंगा कि किस तरीके से अगर आप स्ट्रेटेजी बनाएंगे तो 20 दिन भी बहुत हैं। अगर आप स्ट्रेटेजी बना के नहीं चलेंगे तो 6 महीने भी कम पड़ जाएंगे आपको पढ़ने के लिए। तो सबसे पहले आप देखिएगा, मैंने टॉपिक ही लिखा है how to study. How to study में आपको एक तो बुक लेना है और टेन ईयर लेना है, दो चीजें आपके पास होनी जरूरी है, ठीक है। अब सर बुक और टेन ईयर, ठीक है। अब हर सब्जेक्ट का बुक पॉसिबल नहीं है कि है भी मार्केट में अवेलेबल या नहीं है, लेकिन टेन ईयर लगभग लगभग 95% आपके सब्जेक्ट्स के टेन ईयर अवेलेबल होंगे। टेन ईयर जो लेना है मैं बता देता हूँ, शिवदास का टेन ईयर लेना है और मैं उनका नंबर भी दे देता हूँ जो पर्सनली इनको टेक केयर करते हैं। गिरीश जी नाम है, मैं नंबर लिख देता हूँ, गिरीश जी ये रहा। आप इस नंबर को नोट करके डायरेक्टली कॉल करके इनसे कंफर्म कर सकते हैं कि सर मुझे टेन ईयर चाहिए। आ, मेरा नाम ले सकते हैं कि Anuj Sir से बात हुई थी, उन्होंने कहा था, तो जो मैक्सिमम डिस्काउंट बन पड़ सकता है या जो भी रहेगा, जितनी जल्दी फास्ट से फास्ट डिलीवरी कर दें वो मिल जाएगा। चाहे बच्चा पुराने कोर्स का हो, चाहे बच्चा नए कोर्स का हो, चाहे बच्चे की ई आर हो, कोई सा भी हो सकता है, आपका मिल सकता है। तो नंबर मैं लिख देता हूँ seven zero triple one four seven six three zero. ये नंबर है शिवदास का, जहां से आप कांटेक्ट करके अपने घर पे सेम डे, दिल्ली में रह रहे हो तो same day, out of Delhi रह रहे हो तो एक से दो दिन का वक्त लगेगा, मंगवा सकते हो। तो सबसे पहले ये तो सर मस्ट है, ये तो मस्ट है। अब सर बुक कौन कौन से सब्जेक्ट्स के लेने चाहिए और बुक्स किसके नहीं लेने चाहिए, नोट्स से काम चल जाएगा या टेन ईयर से काम चल जाएगा या एसओएल से चल जाएगा। तो मैं बुक्स की बात करूं तो देखो मैं इधर सब्जेक्ट्स के नाम लिख रहा हूं। अगर मैं बात करूं सर सेमेस्टर टू के, ध्यान से सुनिएगा, सेमेस्टर टू का, तो सेमेस्टर टू में आपको कॉर्पोरेट की बुक लेनी चाहिए। टेन ईयर तो लेना ही लेना है, कॉर्पोरेट का बुक लेना चाहिए। राइटर का अभी नाम भी लिखता जा रहा हूं, जे आर मोंगा। बस बाकी जो कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ है उसकी बुक आपकी इच्छा है लेना चाहते हो तो ले सकते हो, नहीं तो जो एसओएल का स्टडी मटेरियल है उसको भी फॉलो कर सकते हो। इंटरनेट पे भी बहुत सारे कंटेंट अवेलेबल है और टेन ईयर भी आपके पास अवेलेबल है, हो सकता है। अगर कॉर्पोरेट लॉ की बात करें यानी कंपनी लॉ की बात करें, कंपनी लॉ की बात करें तो इसकी जो बुक है वो अनिल कुमार की है।
जो मैंने पढ़ाया है वो पूरा अनिल कुमार को फॉलो करते हुए पढ़ाया है, ताकि आपको वीडियो अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप देख सकते हो। सर अब बात कर रहे हैं सर सेमेस्टर चार वाले बच्चे, तो एक तो आपको कॉस्ट की बुक लेनी पड़ेगी जिसका नाम है आपका महेश्वरी मित्तल। सर अब 20 दिन में क्या होगा, देखो पाँच सात सौ रुपए बुक पे स्पेंड करके आपका कुछ नहीं जाएगा और ये पैसे आप बचा के कुछ कर भी नहीं सकते इतना ज्यादा। तो मैं सजेस्ट करूँगा बुक ले लो, शायद क्या पता अगर आपने जो क्वेश्चंस पढ़े हैं बुक से वो आ जाए। हाँ, बुक को भी कैसे पढ़ना है उसकी भी मैं बात करूँगा कि किस स्ट्रेटेजी से पढ़ना है कि पूरा बुक भी खत्म हो जाए इस टाइम में, मैं उनकी भी बात करूँगा। दूसरा आपका बिजनेस स्टेट, बिजनेस स्टेट्स के भी ले सकते हो, जे के ठुकराल। और इन सभी का टेन ईयर तो भैया मस्ट है ही है, टेन ईयर तो आपने लेना ही लेना है। दो सब्जेक्ट्स आपके प्रैक्टिकल है और सब्जेक्ट्स इसके अंदर जैसे हो गया सेमेस्टर चार वालों बच्चे के पास इंटरनेशनल बिजनेस। इंटरनेशनल बिजनेस के लिए मार्केट में ऐसा मुझे बहुत अच्छी कोई बुक मिली नहीं। हाँ, मैं यूट्यूब पे आपके लिए देखो वीडियो भी डाल ही रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि पूरा से पूरा कराऊं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब भी करोगे तभी तो मैं आगे पुश कर पाऊँगा, तो इस बात का ध्यान रखना है <laughs> कि चैनल को सब्सक्राइब करना है। ठीक है, चलो सर अब बात करो, बात करते हैं सर सेमेस्टर सिक्स। सर सबसे ज्यादा ना डर इनको होना चाहिए, इनका du एंड डाई है। तो मैनेजमेंट अकाउंट की बुक, सर मैनेजमेंट अकाउंट की बुक है आपकी M N Arora, M N Arora. आप इंटरनेट पे ढूंढिए मिलेगा, नियर बाय शॉप पे ढूंढिए मिलेगा। अगर नहीं मिलता तो आप एप्लीकेशन पे भी मैं डाल दूँगा, और टेलीग्राम पे मैं अभी सभी बुक के लिंक डलवा रहा हूँ, आप टेलीग्राम ज्वाइन करके बुक को ले सकते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं अगला सब्जेक्ट कौन सा है सर, एफओआई, तो वनीता त्रिपाठी। एफओआई के बाद अब एक और सब्जेक्ट है जीएसटी। सर जीएसटी का बंसल है, एक एच एन बंसल है शायद, I don't, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, बंसल के नाम से है जीएसटी का, टैक्समैन राइटर की बुक है, ठीक है ना। ये सारे वो बुक बता रहा हूँ जो ऑथराइज मतलब के राइटर हैं, तो ये बुक आप फॉलो करेंगे जैसे मैंने बता दिया। मेरे पास अभी सारे सब्जेक्ट देखो, सब्जेक्ट तो पता नहीं 200-300 सब्जेक्ट है टोटल, तो मैं सबका नहीं बता सकता, हाँ, लेकिन इन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स के आपको बुक लेने ही लेने चाहिए। और इस बुक के कैसे पढ़ना है मैं अब वो बताने वाला हूं। बुक हो गया टेन ईयर। टेन ईयर में क्या होता है सर, टेन ईयर के अंदर सिर्फ पास्ट ईयर में जो क्वेश्चंस हैं वही होता है, और 90% पेपर आपका टेन ईयर में से एग्जैक्ट क्वेश्चन उठ के आ जाता है। तो that's why मैं आपको रिकमेंडेशन करूँगा टेन ईयर लें। टेन ईयर मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल है, शिवदास भी है और भी राइटर हैं, तो आप शिवदास का लेंगे क्योंकि इस पे मैंने काम किया हुआ है, एक्यूरेसी थोड़ी आपको सही मिल जाती है।
बाकी राइटर के टेन ईयर के अंदर वो उनके हिसाब से, अब जिन बच्चों ने अदर राइटर के खरीद लिए हैं तो डोंट वरी, आप उनसे काम चला सकते हैं, लेकिन मुझे जो बेस्ट एक सीक्वेंस, एक फॉर्मेटिंग लगती है, जो इजी टू अंडरस्टैंड है, थ्योरी को अलग किया हुआ है, प्रैक्टिकल को अलग किया हुआ है, पेपर्स को अलग किया हुआ है, जो कि आपको ये बेटर लगता है। मैंने कॉन्टैक्ट नंबर भी लिख दिया। अब सर ये सारी बात बता दी तो पढ़ना कैसे है ये तो बताया ही नहीं, बुक तो हमें भी पता है। सर स्टडी जो करना है ना आपको, स्टडी जो करना है, मैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मैं लिंक बनाने की सोच रहा हूं कि आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा और टेलीग्राम के साथ साथ, लेकिन वो क्वेश्चंस बुक कौन सा होगा मैं अपने लेटेस्ट बुक के हिसाब से मैं आज पीडीएफ डलवा दूंगा, टेलीग्राम पे भी डलवा दूंगा और बुक का नाम वगैरह मेंशन करके जितने मेरे पास बने हुए हैं उन क्वेश्चंस के मैं लिस्ट डलवा दूंगा कि भैया इलस्ट्रेशन नंबर ये, जैसे सपोज करो आपने बुक ले लिया और बुक जो लिया आपने जे आर मोंगा लिया है ना, राइट, आपने जे आर मोंगा लिया, तो मैं क्या करूंगा जे आर मोंगा के बुक से corporate accounting के लिए जिन बच्चों ने लिया, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, तो जैसे चैप्टर नंबर वन में क्वेश्चन नंबर फाइव इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर तेरह इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस इंपॉर्टेंट है, इस तरीके से डलवा दूंगा। यहाँ पे एक कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, ध्यान दीजिएगा, क्या पता आपकी पुरानी बुक हो और मेरी नई बुक हो तो वहां पे क्वेश्चन नंबर में कुछ हो सकता है चेंजेस। मैं ऑनर्स प्रोग्राम करके पूरी पीडीएफ बना के डलवा देता हूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपकी किताब के अकॉर्डिंग, जो मैंने किताब बताया उसी के अकॉर्डिंग मैं बताने वाला हूं, जो कि मैं डलवा दूंगा, ठीक है। दूसरा <clears throat> इसके साथ साथ थ्योरी के भी नोट्स मैं टेलीग्राम पे डालूंगा, तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करके रखिएगा। इस तरीके से हम बुक को कैसे खत्म करेंगे, अगर चैप्टर वन में अगर 25 क्वेश्चन है तो हमें 25 नहीं करना, उसमें से पांच ही क्वेश्चंस करने हैं, लेकिन वो क्वेश्चंस सेलेक्ट करना है जिसके अंदर पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट खत्म हो जाता है। कैसे पढ़ना है सर यूट्यूब पे? यूट्यूब पे पढ़ने का तरीका बड़ा सिंपल सा है। आप पहले स्टार्टिंग के कॉन्सेप्ट देखिए, कॉन्सेप्ट देखने के बाद आप बुक के जो मैंने क्वेश्चंस भेजे हैं अगर मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और कॉन्सेप्ट देखने के बाद फिर आप उन क्वेश्चंस को सीधा ट्राई करना स्टार्ट करिए। आपको बहुत ज्यादा लेंदी में प्रोसेस में नहीं जाना है। ये चीजें आपके साथ रहेगी जो कि मैंने ये बता दिया ओवरऑल। तो होपफुली आप समझ पा रहे होगे। मैं इसमें ना बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा और कर भी नहीं सकता, कर नहीं पाऊंगा। क्यों, रीजन क्या है सर? क्योंकि जो बुक्स हैं वो बुक्स में हर किसी का डिफरेंट है, तो बुक के अंदर आपको सेलेक्टिव अप्रोच लेना पड़ेगा, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चे एक चीज और भी बोल रहे थे, तो ये मेरे हिसाब से होपफुली समझ में आया होगा कि टेन ईयर इंपॉर्टेंट है, बुक इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिस करिएगा, आराम से निकल जाएगा पेपर, ऐसा नहीं है कि नहीं निकलेगा। मैं वो क्वेश्चंस भी लिख दूंगा कि इतने इतने क्वेश्चंस करने हैं इस हिसाब से, ठीक है, इस बात का ध्यान दीजिएगा।
काफी टाइम से बच्चे कह रहे थे सर एक ना हमें ऐसा कुछ करिकुलम बता दो। ये तो जो बच्चे यूट्यूब पे बहुत टाइम से हमसे जुड़े हैं उनके लिए हो गया। जो बच्चे यूट्यूब पे जुड़े हैं लेकिन वो सोच रहे हैं कि यार कुछ चीजें अच्छी और सिस्टमेटिक मिल जाए तो वो कोर्स को बाय एनरोल कर सकते हैं, लेकिन लास्ट टाइम है तो कोर्स को एनरोल करने के लिए एक मिनिमम अमाउंट मैं रख दूंगा जो आप डिस्कस करके ले सकते हैं। जैसे कि मैं एक कोर्स अभी लॉन्च, मतलब कि मैं आप सभी को अगर रिक्वायरमेंट है, आपका फीडबैक जैसा हैगा, तो एक एग्जाम ओरिएंटेड बैच में ले आता हूं आपके लिए। एग्जाम ओरिएंटेड यानी सिर्फ एग्जाम से रिलेटेड इसके अंदर बातें और एग्जाम से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस, मतलब इसको देख के एग्जाम से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे। इसके अंदर जो मैं बुक के क्वेश्चंस बोल रहा था, मैं ये कर सकता हूं आपके लिए। इसके अंदर जो मैं बुक के क्वेश्चन बोल रहा था, बुक के क्वेश्चन सभी मैं वीडियो के साथ डलवा देता हूं। इंपॉर्टेंट सभी बुक के क्वेश्चंस को वीडियो के साथ डलवा दूंगा, अटैच करवा देता हूं कि ये इंपॉर्टेंट है चैप्टर वन में, और ये तीन उसकी वीडियो भी बना दूंगा, जिससे आपको आसानी हो जाए कि आपने चैप्टर नंबर वन में चार वीडियो देखी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म, और साथ में मैं कॉन्सेप्ट भी डलवा दूंगा। सभी वीडियो पे मैं स्टार भी लगवा दूंगा, ठीक है, जैसे जनरली मैं लगवाया करता हूं। प्लस आपका यहाँ पे जो हम एग्जाम ओरिएंटेड बैच लेके आने हैं, यहाँ पे आपके सेमेस्टर, सेमेस्टर आपका एक दो और चार है और एक सेमेस्टर हमारा छह है। तो मैं सेमेस्टर छह के लिए मैं बोलना चाहूंगा, देखो लास्ट है सेमेस्टर दो और चार तो अभी पढ़ेंगे, और ये बिल्कुल सभी बच्चे वैसे तो सिंसियर पढ़ रहे हैं, तो इनके लिए ये वाला कोर्स जो है ना एग्जाम ओरिएंटेड, वो मैं करवा सकता हूं मैक्स टू मैक्स थ्री डबल नाइन का। लेकिन आप एक बार नंबर गिवन है डिस्क्रिप्शन में, आप पूछ लीजिएगा, वन टाइम पेमेंट रहता है। इसके अंदर आपको क्या मिलता है, देखो बुक वाले तो हैं ही है, कुछ लाइव क्लास रहेंगी, और प्लस जैसे आज कॉस्ट की क्लास है तो आज मैं उनको गाइडेंस करूंगा कि भैया कॉस्ट के अंदर ऐसे ऐसे पढ़ना है। तो अलग अलग सब्जेक्ट्स में, कॉर्पोरेट में भी इसी तरीके से आज न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, तो जिनको जैसे भी करना है, और प्लस आपको डाउट के लिए मिल जाता है नंबर, और प्लस हेल्प जो भी सपोर्ट मैक्सिमम बन पाता है वो हम कन्वर्सेशन करके भी कर सकते हैं। सेमेस्टर सिक्स वाले बच्चों के लिए हम कोर्स को, मतलब कि मान लो थ्री फोर्टी नाइन, थ्री फोर्टी नाइन की बात करिए मैंने, तीन सौ पचास रुपए में एनी कोर्स आप ले सकते हो। अगर आप दो से तीन कोर्स लेते हो तो उस पर भी मैं डिस्काउंट डलवा दूंगा। आप जाके कॉन्टैक्ट नंबर करिए, एक टास्क देंगे वो, आ, हमारे एप्लीकेशन को रिव्यू कर दीजिए या हमारे गूगल को रिव्यू कर दीजिए, रिव्यू करके स्क्रीनशॉट शेयर करिए। तो मैंने थ्री फोर्टी नाइन बनाया है, तो आप अगर स्क्रीनशॉट शेयर करेंगे तो उससे भी ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिल सकता है। बाकी सेमेस्टर चार वालों के लिए ये है, और वो इजीली बता देंगे, कूपन कोड दे देंगे, सारी चीज़ें अवेलेबल दे देंगे। तो बहुत अच्छे तरीके से कस्टमाइज है ये पेड। मैं हर बच्चों को ये नहीं बोल रहा कि आप ये कोर्स खरीद लीजिए, जिसको लगता है कि यार मेरे हाथ से वक्त निकलता जा रहा है वो एनरोल कर सकते हैं, लेकिन आप दस दिन के बाद इसमें एनरोल मत करिएगा। मैं पहले बता दूं आपको, दस दिन के बाद करेंगे तो बहुत कम टाइम बचेगा, फिर मेरे लिए भी हैक्टिंग हो जाएगा उस हिसाब से सारा करिकुलम बनाना, ठीक है ना। तो मैं आ, मैं मान के चल रहा हूं कि आप सभी बच्चे अर्ली यानी आज जो जो वीडियो देखेंगे इंस्टेंट कम्युनिकेट करते रहेंगे। डिस्क्रिप्शन में नंबर है, डिस्क्रिप्शन में चैट व्हाट्सअप है, क्लिक करेंगे डायरेक्ट व्हाट्सअप पे बात करिएगा, पूरा सपोर्ट मिलेगा, उसके हिसाब से आपको सारा हो जाएगा। तो एक नया बैच लॉन्च करने जा रहे हैं आप लोगों के डिमांड पे, आप लोगों के सपोर्ट से ये बैच अभी रन कर रहे हैं। That is हमारा बैच का नाम है एग्जाम ओरिएंटेड, जिसके अंदर एग्जाम से रिलेटेड ज्यादा बातें होंगी, एग्जाम से रिलेटेड गाइड होगी, रिवीजन एग्जाम से रिलेटेड होगी। आप पास होने की प्रोबेबिलिटी, जो बच्चे बिल्कुल सोच रहे हैं कि इस बार एग्जाम छोड़ दे, वो बच्चे भी इस बैच के अंदर आराम से अच्छे खासे नंबर से पास हो सकते हैं। तो how to study में मेरा मेन फोकस था, कभी कुछ बच्चे बोलते हैं सर आप तो ऐड कर रहे हो, मेरा मेन फोकस है कि you have to purchase book, आपको बुक लेना चाहिए, प्लस में टेन ईयर लेना चाहिए और बुक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना चाहिए। मैं टेलीग्राम पे अभी पीडीएफ अपलोड करवा दूंगा टीम को बोल के, आपको टेलीग्राम नीचे डिस्क्रिप्शन में है। कई बार लिंक को क्लिक करके टेलीग्राम नहीं ओपन होता तो आप शिक्षा धाम, शिक्षा धाम आप टेलीग्राम पे सर्च करिए, चैनल है और उसके अंदर आपको मिल जाएगा। नीचे लिंक है, कई बार लिंक ओपन नहीं होता, उसके हिसाब से रहता है। तो होपफुली समझ रहे होगे। मैं सिंपल सी बात कहता हूं ना, पढ़ना स्टार्ट कर दो, लास्ट मोमेंट बचा है, लास्ट टाइम बचा है, do and die करके आपको दिखाना है और बहुत अच्छे से पढ़ना है। नंबर आएंगे, रिजल्ट के बाद आपको बताना भी है कि आपके कैसे मार्क्स आए, पेपर कैसा गया, वो सारी चीजों पे हम चर्चा करेंगे। होपफुली मेरी बातों को आप समझ पा रहे होंगे। आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि स्टडी करना स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो अब टाइम बिल्कुल खत्म हो गया यार, बहुत ज्यादा आपने हमने रेस्ट कर लिया। अपने आप को समझाओ मैंने रेस्ट कर लिया है, अब टाइम नहीं बचा है, अब पढ़ना है, अब कुछ do and die करना है। मोबाइल फोन के अंदर कुछ ऐसे सोशल मीडिया ऐप्स हैं, मन करता है डिलीट मारिए, आपकी यही चीजें देखनी पड़ेगी कि कितना आप कंसंट्रेट कर सकते हो। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब भी करिए एंड हमारा फैमिली डे बाय डे आप सभी के सपोर्ट से बढ़ता जा रहा है। मैं उम्मीद करूंगा आप जितने भी बच्चे हैं वो भी जिन्होंने सपोर्ट अभी तक कर दिया है उनको बहुत बहुत thank you, और जिन्होंने नहीं किया है उनको भी thank you. आप प्लीज सपोर्ट करिए ताकि मैं और टीचर्स को ऑन बोर्ड हमारे इस यूट्यूब चैनल पे लेके आऊं और आपको ज्यादा से ज्यादा सब्जेक्ट्स आसानी से मिल पाए। थ्योरेटिकल में भी सारे सब्जेक्ट्स मैं लाने की कोशिश करूंगा। Thank you so much.